Welcome you all to Mission Competition. मैं raahul gupta आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारा लगातार प्रैक्टिस मॉक टेस्ट चल रहा है बिहार दरोगा 2021 पीटी के लिए, और इसमें हमने एडुटेरिया कंप्लीट करवा दिया है। फुल प्रैक्टिस सेट 1 टू 15 तक नहीं देखा है, नीचे उसका प्लेलिस्ट दिया गया, वहाँ से आप डायरेक्टली देख सकते हैं। अभी जो प्रैक्टिस सेट हमारा चल रहा था Platform का चल रहा है, इसमें हमने 1 टू 10 कंप्लीट करवा दिया है। इनका भी जो लिंक दिया गया है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहाँ से आप डायरेक्टली देख सकते हैं अगर आपने वो नहीं देखा है तो। आज का जो हमारा प्रैक्टिस सेट है ये होगा प्रैक्टिस सेट नंबर 11, और इसका जो कट ऑफ मार्क्स रखा गया है वो 70 रखा गया है। उम्मीद करता हूँ आप सब इसको जरूर जरूर टच करेंगे। चलिए बिना देरी के फटाफट से आज का जो प्रैक्टिस सेट है हम स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन जो हमारा बोल रहा है, आज़ादी फ्रीडम फैसिज्म फिक्शन के लेखक लेखिका कौन है? तो इसके जो लेखक हैं वो है Arundhati Roy. Option number C हमारा करेक्ट हो जाएगा। 2 नंबर देखते हैं। 2 नंबर में क्या बोला जा रहा है, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की 100 मीटर दौड़ में क्वालिफाई करने वाली धाविका कौन है? तो वो जो धाविका है वो है Dutee Chand. Option number A हमारा करेक्ट हो जाएगा। 3 नंबर देखते हैं, भारत सरकार द्वारा 2010 से 20 के दशक को क्या नाम दिया गया है? तो भारत सरकार द्वारा 2010 से 20 का जो दशक है इसका जो नामकरण किया गया है वो नवाचार का दशक कहा गया है। ठीक है, 4 नंबर देखते हैं, भारत का सबसे लंबा नदी रोपवे किस नदी पर है? तो भारत का सबसे लंबा नदी रोपवे जो है वो ब्रह्मपुत्र नदी पे है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए 5 नंबर देखते हैं, पोषण, पोषण अल्पता को दूर करने के लिए भारत सरकार के द्वारा चलाई गई योजना को किस नाम से जाना जाता है? तो भारत सरकार द्वारा जो पोषण अल्पता जो ये इसको दूर करने के लिए जो योजना चलाई गई है उसको सुपोषितमा अभियान के नाम से जाना जाता है। नंबर 6, खा-, राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2019-20 में प्रथम स्थान किस राज्य को प्राप्त हुआ है? तो फर्स्ट रैंक जो प्राप्त हुआ है वो प्राप्त हुआ है गोवा को। बी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7 क्या बोल रहा है। देखिए, भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2019 में प्रथम स्थान किस राष्ट्र को मिला है? तो ये जो प्रथम रैंक मिला है भ्रष्टाचार बोध सूचकांक में, इसमें फर्स्ट रैंक जो मिला है डेनमार्क को मिला है। ठीक है, मतलब सबसे कम, ठीक है, सबसे कम यहाँ पे भ्रष्टाचार है, है ना। और अगर बात करें प्रथम स्थान ये 87 स्कोर के साथ डेनमार्क ने करा है। ठीक है, और इस सूचकांक में 0 से 100 तक अंक के पैमाने पर इनको नापा जाता है। ठीक है, 180 देशों में ना 41 स्कोर के साथ भारत का पोजीशन 80वां है इसमें, याद रखें। इंडिया का रैंक की बात करें तो भ्रष्टाचार बोध सूचकांक में इंडिया का रैंक 80 है। 8 नंबर देखते हैं, केंद्रीय बजट 2020-21 के आधार पर सरकार की आय सबसे सरकार की आय की सबसे बड़ा स्रोत क्या है? तो सरकार की आय का सबसे बड़ा जो स्रोत है वो है कर भिन्न राजस्व से, और जो है सॉरी यहाँ पे, अ, सबसे बड़ा स्रोत इनका जो हो जाएगा वो हो जाएगा निगम कर और देन जीएसटी। ठीक है, डी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो केंद्रीय बजट 2020-21 के आधार पर सरकार की आय का सबसे बड़ा जो स्रोत है वो है निगम कर और जीएसटी। डी हमारा यहाँ एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 9 नंबर देखते हैं, भारत का राजकीय भारत का राजकीय घाटा 2020-21 में कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? तो भारत का राजकीय घाटा जो है 2020-21 में जो रहने का अनुमान है वो है 3.5%। बी हमारा करेक्ट हो जाएगा।
दस नंबर देखते हैं, अमेरिकी ओपन टेनिस 2020 में पुरुष वर्ग का एकल खिताब किसने जीता? तो पुरुष वर्ग का जो एकल खिताब जीता है वो जीता है डेनमार्क थिएम ने। बी हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अलेवन देखते हैं, किस क्रिकेट खिलाड़ी को हॉल ऑफ फेम 2020 में शामिल किया गया है? तो हॉल ऑफ फेम 2020 में जो शामिल किया गया जिस खिलाड़ी को, वो है जैक कैलिस। ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। जैक कैलिस कहाँ के प्लेयर थे? तो वो साउथ अफ्रीका के थे। किस खेल से ये संबंधित हैं? तो क्रिकेट से संबंधित हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, नई शिक्षा नीति जो है बीस को लागू करने वाला पहला राज्य कौन है? तो नई शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला जो पहला राज्य है वो राज्य है हिमाचल प्रदेश। याद रखें, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की ओर हम बढ़ते हैं। थर्टीन, हाल ही में किसे राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय का अध्यक्ष बनाया गया? तो राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय का जो अध्यक्ष बनाया गया है वो परेश रावल को भी हाल में ही बनाया गया है। सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। फोर्टीन देखते हैं, सिंगापुर में किस भारतीय मूल के नागरिक को विपक्ष के नेता का दर्जा प्राप्त हुआ है? तो वो जो विपक्ष के नेता का दर्जा जिनको प्राप्त हुआ है और वो भारतीय हैं वो है प्रीतम सिंह, ठीक है, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। फिफ्टीन नंबर देखते हैं, निम्न में से किस एथलेटिक्स खिलाड़ी को अर्जुन पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो एथलेटिक खिलाड़ी जिसको अर्जुन पुरस्कार प्राप्त हुआ है वो है दुती चंद। सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, क्या बोला रहा है देखिए, स्वामी अग्निवेश जिसका सितंबर 2020 में निधन हो गया, किस संस्था से ये जुड़े हुए थे? तो स्वामी अग्नि स्वामी अग्निवेश जो है ना, ये देखिए ये आर्य समाज से ये जुड़े हुए थे, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। सत्रह नंबर देखते हैं, 2020 का अर्थ ओवरशूट डे कब मनाया गया? तो 2020 का अर्थ ओवरशूट डे जो मनाया गया है वो 22 अगस्त को मनाया गया है, ये करेक्ट हो जाएगा हमारा, ठीक है। और 2019 की बात की जाए अर्थ ओवरशूट डे, तो वो 29 जुलाई को मनाया गया था, ठीक। चलिए 18 नंबर देखते हैं, 2020 22 अगस्त और 2019 29 अगस्त 29 जुलाई, ये ध्यान रखें, ठीक है। चलिए 18 देखते हैं, एडीबी के नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं कौन? तो एडीबी के जो नए अध्यक्ष हैं वो है मात्सुगु आसाकावा, ठीक है, ये हमारा यहाँ एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 19 देखते हैं, फॉर्चून की विश्व 500 की बड़ी कंपनियों में भारत की कितनी कंपनियां शामिल हैं? तो भारत की जो कंपनियां शामिल हैं वो हैं सात। सी यहाँ हमारा एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। नंबर 20 देखते हैं, 20 नंबर में क्या बोला जा रहा है, जापान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? देखिए जापान के जो नए प्रधानमंत्री बने हैं वो बने हैं योशिहिदे सुगा। बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, जापान के नए प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की ओर हम बढ़ते हैं। और अगर बात करें जापान के प्रधानमंत्री कौन, शिंजो अबे ने स्वास्थ्य संबंधी कारणों की वजह से ना, स्वास्थ्य संबंधी कारणों की वजह से इन्होंने अपना रेजिग्नेशन दे दिया था शिंजो अबे, ठीक है। इनके त्यागपत्र के बाद फिर ये योशिहिदे सुगा ये बने हैं जापान के प्रधानमंत्री, ठीक है। इक्कीस देखते हैं, तेर तेरह ताली नृत्य किस लोक देवता के सम्मान में किया जाता है? तेरह ताली जो ये नृत्य है ये किस लोक देवता के सम्मान में ये करा जाता है? तो ये किया जाता है देखिए रामदेव जी के, ठीक है, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तेरह ताली जो है याद रखें ये राजस्थान का एक प्रसिद्ध लोक नृत्य है जो रामदेव और हिंगलाज के सम्मान में ये किया जाता है। 22 नंबर देखते हैं, चिंकारा क्या है? देखिए चिंकारा जो है ना, चिंकारा मृग की प्रजाति है, याद रखें, ठीक है। 23 नंबर देखते हैं, मातर पूर्व का आयोजन भारत के किस राज्य और किस जाति के द्वारा किया जाता है? तो मातर मातर पर्व का जो आयोजन है ना ये किया जाता है छत्तीसगढ़ के, ठीक है। छत्तीसगढ़ का लोक पर्व मातर पर्व है और इस पर्व का आयोजन दीपावली के तीसरे दिन किया जाता है। 24 देखते हैं, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में भारत छोड़ो आंदोलन बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस आंदोलन से जुड़े नेताओं की गिरफ्तारी के लिए ब्रिटिश सरकार द्वारा कौन सा ऑपरेशन शुरू किया गया था? तो ब्रिटिश सरकार द्वारा जो ऑपरेशन शुरू किया गया वो था ऑपरेशन जीरो आवर। डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन के नेताओं की गिरफ्तारी में जो ब्रिटिश सरकार द्वारा बनाई गई योजना ऑपरेशन जीरो आवर ये बनाई गई थी, ठीक है। 25 नंबर देखते हैं, भारतीय रेलवे किस राज्य में दुनिया का सबसे लंबा रेल ब्रिज का निर्माण कर रहा है? तो भारतीय रेलवे जो है ना, देखिए ये मणिपुर में दुनिया का सबसे लंबा रेल ब्रिज का निर्माण कर रहा है, याद रखें, ठीक है। पूर्वोत्तर रेलवे की ओर से मणिपुर में तैयार ये किया जा रहा है और यह जो है 111 किलोमीटर लंबा जिरीबाम इम्फाल रेलवे प्रोजेक्ट का हिस्सा है, ठीक है। ये पुल जो है 141 मीटर की ऊंचाई पर बन रहा है, जो कुतुब मीनार से भी लगभग डबल हाइट है इसका, आप समझ सकते हो। और यह पुल यूरोप के मोंटेंग्नो में बने एक सौ उनचालीस मीटर ऊंचे पुल का ये जो है रिकॉर्ड तोड़ देगा जब ये बन के रेडी हो जाएगा। 26 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी घटना ने विनोबा भावे को भूदान आंदोलन को प्रारंभ करने के लिए प्रेरित किया? तो विनोबा भावे को भूदान आंदोलन प्रारंभ करने के लिए जो प्रेरित किया वो था नागा, नालगोंडा घटना, ठीक है। बी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। भूदान आंदोलन जो है स्वेच्छा भूमि सुधार आंदोलन से है, स्वैच्छिक भूमि सुधार आंदोलन था, ठीक है। और भूदान आंदोलन संत विनोबा भावे द्वारा सन 1951 में स्टार्ट ये करा गया था, याद रखें। 27 देखते हैं, रात्रि के प्रथम पहर में गाया जाने वाला राग कौन सा होता है? तो रात्रि के प्रथम पहर में जो गाया जाने वाला राग होता है वो होता है राग यमन। डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 28 देखते हैं, निम्न में से कौन चित्रकार राफेल का प्रसिद्ध कृति है? राफेल का प्रसिद्ध कृति है, तो ये जो राफेल का प्रसिद्ध कृति जो हो जाएगा हमारा हो जाएगा पाशंगौर मैडोना, ठीक है। तो ये जो है चित्रकार राफेल का प्रसिद्ध कृति है, ठीक है। चलिए 29 देखते हैं, स्टैचू ऑफ लिबर्टी किस देश का राष्ट्रीय स्मारक है? तो स्टैचू ऑफ लिबर्टी जो है ना ये अमेरिका का राष्ट्रीय स्मारक है। 30 देखते हैं, येलो बुक किस देश की सरकारी दस्तावेज को कहा जाता है? येलो बुक, ठीक है। तो येलो बुक जो कहा जाता है वो फ्रांस की सरकारी दस्तावेज को येलो बुक कहा जाता है। 31 नंबर देखते हैं, विश्व का सबसे व्यस्तम हवाई अड्डा कौन सा है? तो विश्व का सबसे व्यस्तम हवाई अड्डा की बात करें तो वो है अटलांटा एयरपोर्ट, ए हमारा सही हो जाएगा। इकतीस नंबर देखते हैं, रेड क्रॉस की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? देखिए रेड क्रॉस की स्थापना की बात की जाए तो ये किया गया था हेनरी ड्यूनेंट के द्वारा, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। तैंतीस नंबर देखते हैं, हॉकी गेंद की परिधि कितनी होती है? ठीक है, मतलब एक तरीके से आप बोल सकते हैं इसके गोलाई की साइज, जो गेंद की गोलाई की साइज जो होती है वो कितनी होती है? तो इसकी साइज की अगर बात करें तो वो होता है बाईस दशमलव तीन से बाईस दशमलव चार सेंटीमीटर तक। ठीक है, चलिए थर्टी फोर देखते हैं, किस प्रकार, किस पुरस्कार को ग्रीन ऑस्कर पुरस्कार भी कहा जाता है? ग्रीन ऑस्कर पुरस्कार, ठीक है, तो वो कहा जाता है गोल्डन पांडा पुरस्कार को ग्रीन ऑस्कर पुरस्कार भी कहा जाता है, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस किसे प्रदान किया गया? तो इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस जो प्रदान किया गया है वो प्रदान किया गया है सर डेविड एटनबरो को। बी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा, यहाँ सी टाइपिंग मिस्टेक है तो यहाँ बी आप लोग लिख लेंगे सर डेविड एटनबरो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट की ओर हम बढ़ते हैं, नेक्स्ट नंबर थर्टी सिक्स, निम्न में से कौन जानवर रेशो रेशे को अच्छी तरह नहीं पचा पाता है? ऐसा कौन सा जानवर है? तो वो जो जानवर है वो है सुअर। ठीक है, ये रेशे को अच्छी तरीके से नहीं पचा पाता है। सैंतीस, पोलियो के टीके की खोज किसने की थी? देखिए पोलियो के टीके की खोज जो है ना वो जोनास सॉल्क ने करा था। ठीक है, कब किया था? तो उन्नीस सौ चौवन में किया था। और जोनास सॉल्क कहाँ के थे? तो वो यूएसए के नागरिक थे। ठीक है, याद रखें। अड़तीस नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने तुल्य गति से गतिमान कणों पर न्यूटन का गति नियम लागू नहीं होता है? तो न्यूटन का गति नियम जो लागू नहीं होता है वो है प्रकाश पे, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। प्रकाश के तुल्य गति से गतिमान कणों पर न्यूटन का गति नियम बिल्कुल भी ये लागू नहीं होता है। थर्टी नंबर, थर्टी नाइन नंबर देखते हैं, वायु की अपेक्षा किसी द्रव्यमान माध्यम के अपवर्तनांक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? तो जो स्टेटमेंट यहाँ पे सही है वो है यह हमेशा एक से अधिक है। ठीक है, डी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। चालीस नंबर देखते हैं, प्राकृतिक रबर का बहुलक क्या है? देखिए प्राकृतिक रबर का जो बहुलक है वो है आइसोप्रीन, बी हमारा सही हो जाएगा। इकतालीस देखते हैं, फ्यूज में प्रयुक्त होने वाली तार की विशेषता क्या है? देखिए फ्यूज में प्रयुक्त होने वाली जो तार है उसकी विशेषता है उच्च प्रतिरोधक शक्ति और निम्न गलनांक। ठीक है, पावर हाई और गलनांक बिल्कुल निम्न, लो। ठीक है, 42 देखते हैं, निम्नलिखित से किसने सबसे पहले चौदह सूफी संप्रदायों अथवा सिलसिलों का उल्लेख किया? तो ये सबसे पहले जिन्होंने लोग उल्लेख किया था वो थे अब्दुल फजल, ये हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 43 देखते हैं, आकाश नीला किसके कारण दिखाई देता है? देखिए आकाश जो नीला यहाँ दिखाई देता है वो दिखाई देता है वातावरण में वायु के कणों द्वारा सूर्य प्रकाश का प्रकीर्णन के वजह से। ठीक है, यहाँ आकाश हमें नीला दिखाई देता है, बी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 44 देखते हैं, निम्न में से कौन सा कथन यहाँ सही है? तो यहाँ जो स्टेटमेंट सही की बात की जा रही है तो देखिए यहाँ जो है शरीर में सारा रक्त किडनी के माध्यम से शुद्ध होता है, ये स्टेटमेंट जो है सही है, ठीक है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल ही सही है। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा, ठीक ठीक है। मानव शरीर में संपूर्ण रक्त जो है वृक्क यानी किडनी के माध्यम से ही शुद्ध होता है और किडनी जो है रक्त में से फॉस्फेट, नाइट्रोजन, यौगिक, यूरिया और यूरिक एसिड को अलग करता है, ठीक है। और यह रक्त में यानी ब्लड में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता यानी कि पीएच मान को बिल्कुल अस्थायी बनाए रखता है। 45 देखते हैं क्या बोल रहा है। देखिए ट्रिपल एंटीजन एक बच्चे को दी जाती है, कब दी जाती है ट्रिपल एंटीजन? तो जब वो बच्चा जो है ना डिप्थीरिया, कुकर खांसी, टिटनस को रोकने हेतु इनको ट्रिपल एंटीजन दी जाती है किसी भी बच्चे को। बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 46, हाइड्रोजन बम का कार्यकारी सिद्धांत क्या है? देखिए हाइड्रोजन बम का जो कार्यकारी सिद्धांत है वो है ड्यूटेरियम का नाभिकीय संलयन, ठीक है, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। सैंतालीस नंबर देखते हैं, वायुमंडल में अपेक्षिक आर्द्रता मापी जाती है कैसे? वायुमंडल में जो अपेक्षिक आर्द्रता जो मापी जाती है, देखिए वो मापी जाती है हाइग्रोमीटर द्वारा। बी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा, ठीक। 48 देखते हैं, साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब इसको क्या कहते हैं? देखिए साबुन के बुलबुले के अंदर का जो दाब होता है इसको वायुमंडलीय दाब से अधिक ये होता है, ठीक है, याद रखें हमेशा साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब वायुमंडलीय दाब से ये अधिक होता है। 49 देखते हैं, 49 क्या बोल रहा है, एक प्याले में स्थिर अवस्था में स्थित तरल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है? तो यहाँ जो स्टेटमेंट जो सही है वो देखिए कौन कौन से स्टेटमेंट सही है देख लीजिए। सबसे पहले तो है दाब भित्तियाँ पर पड़ता है ये, ठीक है, ठीक है ये, और दाब तरल में हर जगह रहता है, ये भी ठीक है। तो यहाँ बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, स्टेटमेंट दो और तीन जो यहाँ एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं पचास नंबर, ए ध्रुव पर दस ग्राम सोना खरीदता है, ठीक है, ए ध्रुवों पर दस ग्राम सोना खरीदता है, यदि वह भूम भूमध्य रेखा पर उस सोने को तौले तो वजन कितना होगा? तो उसका जो वजन है ना, सोने का भार मामूली रूप से कम होगा, ठीक है। डी हमारा करेक्ट हो जाएगा, मतलब कि लगभग लगभग सेम सा ही रहेगा, कुछ मतलब बहुत माइनर सा उसमें चेंज आएगा उसके वजन में। इक्यावन नंबर देखते हैं, चर्चा में रहा नगरोटा किस राज्य में स्थित है? तो चर्चा में रहा नगरोटा जो है ना वो जम्मू कश्मीर में स्थित है। सी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 52 देखते हैं, आर थर्टी सेवन प्रकार का समाधान का प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुआ? तो आर थर्टी सेवन का समाधान प्रमाण जो है ये प्राप्त हुआ है हड़प्पा से। ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। तिरपन देखते हैं, किस वैदिक ग्रंथ में सर्वप्रथम वर्ण शब्द का प्रयोग मिलता है? तो सबसे पहले जो वर्ण शब्द का जो प्रयोग मिलता है वो मिलता है ऋग्वेद में। एक करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए ऋग्वेद के दस मंडल में समाज को चार वर्ण में विभाजित किया जाने का उल्लेख मिलता है, ठीक है। और इसके अलावा ऋग्वेद में वर्ण शब्द का भी प्रयोग मिलता है, यानी रंग के अर्थ में तथा कहीं-कहीं व्यवसाय चयन के अर्थ में भी ये यूज हुआ हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 54 क्या बोल रहा है, देखिए 54 निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, ठीक है। यहाँ पे जो युग्म है इस पे विचार करना है, कौन कौन से क्या क्या है यहाँ पे करेक्ट, ठीक है। देखिए तो सबसे पहले जो है हमारा यहाँ एसिटिक एसिड, ये सिरका, ये हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद कार्बनिक अम्ल, ये सोडा वाटर, ठीक है, और टर्टरिक एसिड जो है अंगूर, ये जो है हमारा सी यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए एसिटिक एसिड चीनी और सिरका में ये प्राप्त रहता है, मिलता है, ठीक है। कार्बनिक जो एसिड होता है, कार्बनिक अम्ल जो होता है वो सोडा, जल, वतीय पेय, इन सब में मिलता है। टर्टरिक एसिड अंगूर और इमली में ये मिलता है। और सिट्रिक एसिड की बात करें तो नींबू और संतरा में इसके इस ये मिलता है। और लैक्टिक एसिड की बात करें तो अम्लीकृत दूध में ये मिलता है, यानी खट्टे दूध में मिलता है। 55 देखते हैं, जैन दर्शन के अनुसार सृष्टि की रचना एवं पालन पोषण कौन करता है? तो जैन धर्म के अनुसार जो सृष्टि की रचना और पालन पोषण जो है ना वो सार्वभौमिक विधान से होता है। ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। छप्पन देखते हैं, प्रारंभिक गणतंत्र में कौन शामिल है? देखिए प्रारंभिक गणतंत्र में जो शामिल है ना वो कौन है? तो शाक्य है, लिच्छवी है, मल्ल है, ठीक है, शाक, लिच्छवी, मल्ल, यानी कि ये सभी डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। संतावन नंबर देखते हैं, निम्नलिखित विदेशी यात्रों यात्रियों पर विचार करना है, कौन कौन से विदेशी यात्री कब कैसे आए, ठीक है। तो देखिए यहाँ जो है सबसे पहले देखिए, सबसे पहले आया निकोला डी कॉन्टी, ठीक है, उसके बाद नूनीज, ठीक है, और उसके बाद बारबोसा, ठीक है। तो यहाँ हमारा एक करेक्ट हो जाएगा, ये जो नंबर है बिल्कुल ही सही है। पहले निकोला डी कॉन्टी आया, उसके बाद नुनीज आया, उसके बाद बारबोसा आया, तो ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। <coughs> सॉरी, चलिए 58 देखते हैं, सर्वप्रथम किसने नियमित रूप से सोने का सिक्के का प्रचलन में लाया, प्रचलन स्टार्ट करा? तो सबसे पहले जो है ना ये देखिए विम कडफिसेज ने सबसे पहले नियमित रूप से सोने का सिक्का को प्रचलन में ये लेके आया, ठीक है, याद रखें। कुषाण वंशीय द्वितीय शासक था ये विम कैडफिसेज, इसने भारत में सबसे पहले स्वर्ण सिक्के का प्रचलन नियमित रूप से स्टार्ट किया था, जबकि कुजूल कडफिसेज ने तांबे के सिक्के का प्रचलन स्टार्ट किया था, ठीक है। और कनिष्क के काल में सबसे शुद्ध सोने के सिक्के जारी हुए थे और सर्वाधिक स्वर्ण सिक्के गुप्त काल में जारी हुए थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट सा पॉइंट है, ध्यान में रखना है आपको, ठीक है, बहुत पूछने का एकदम चांसेस है इसका एग्जाम में। 59 देखते हैं, ठीक है, सुमेलित कौन सुमेलित यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे ये पूछा जा रहा है। देखिए यहाँ जो सुमेलित नहीं है वो भीतरी और पुलकेसिन सेकेंड, यहाँ पे ये सुमेलित नहीं है। पुलकेसिन सेकेंड के अभिलेख को एहोल अभिलेख के नाम से जाना जाता है, ठीक है, याद रखें, ठीक है। पुलकेसिन सेकेंड के अभिलेख को एहोल अभिलेख के नाम से जाना जाता है। और भीतरी गांव जो है, यहाँ पे भीतरी गांव अभिलेख गुप्त शासक स्कंद गुप्त के संबंध से रिलेटेड है, तो यहाँ पे भीतरी जो है गुप्त शासक स्कंद गुप्त हो जाएगा और पुलकेसिन का जो हो जाएगा एहोल अभिलेख हो जाएगा, ठीक है, याद रखें। 60 देखते हैं, इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार किसे नियुक्त किया था? तो इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार जो है ना मलिक जानी को नियुक्त किया था, डी हमारा करेक्ट हो जाएगा।
इकसठ नंबर देखते हैं, असम में सबसे पहले चाय कंपनी की स्थापना कब हुई थी? देखिए असम में सबसे पहले चाय कंपनी की स्थापना जो हुई थी ना अठारह सौ उनचालीस में हुई थी, ठीक है। <coughs> सबसे पहले असम में अठारह सौ उनचालीस में चाय कंपनी की स्थापना हुई थी और पाँच लाख की पूंजी से हुई थी, याद रखें। बासठ नंबर देखते हैं, उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नव हिंदुवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि कौन थे? तो नव हिंदुवाद के सब सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि की बात की जाए तो वो थे स्वामी विवेकानंद, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तिरसठ नंबर देखते हैं, 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो सबसे अधिक आबादी वाला राज्य है 2011 के सेंसस के हिसाब से बात की जाए तो वो है उत्तर प्रदेश, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या कितनी है? उन्नीस करोड़ पंचानवे लाख इक्यासी हज़ार चार सौ सतहत्तर। और अब जो ये आएगा आई थिंक सो कि इसमें तो मतलब दो तीन लाख चार लाख तो आप इसमें ऐड ही कर लो, और भी ज़्यादा मतलब सॉरी चार लाख में बोल रहा हूँ, मतलब आई थिंक सो कि दस लाख के आसपास तो इंक्लूड हो ही जाएगा इसमें। चलो, और बिहार की जनसंख्या की अगर हम इसमें बात कर ले तो बिल्कुल इसका आधा आप कर दो, ठीक है, दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन बिहार की जनसंख्या है, ठीक है। चलिए चौंसठ नंबर देखते हैं, भारत में पश्चिमी तट पर भारी वर्षा लेकिन लेकिन दक्षिणी पठार में बहुत कम वर्षा क्यों होती है? तो इसका जो रीज़न है वो है दक्षिणी पठार पवन विमुख ढाल पर है, ठीक है, ये हमारा यहाँ सही हो जाएगा। पैंसठ नंबर देखते हैं, सिमलीपाल बायो रिजर्व ये कहाँ है? देखिए सिमलीपाल बायो रिजर्व जो है ये उड़ीसा में है, सी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और इसका स्थापना कब हुआ था? तो ये हुआ था 1973 में इसका स्थापना हुआ था, सिमलीपाल बायो रिजर्व, ठीक है। छियासठ नंबर देखते हैं, हमारा ब्रह्मांड कितना पुराना है? देखिए हमारा ब्रह्मांड के पुराने की बात करें तो ये 13.7 बिलियन वर्ष पुराना है, ठीक है। और ब्रह्मांड का अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो कॉस्मोलॉजी कहा जाता है, ठीक है, ये याद रखें, पूछता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है 67, आकाशगंगा का आकार क्या है? तो आकाशगंगा का जो आकार है वो है सर्पिला, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक। अड़सठ देखते हैं, किस ग्रह को बौना ग्रह कहा जाता है? देखिए बौना जो ग्रह कहा जाता है वो प्लूटो कहा जाता है, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। प्लूटो को बौना ग्रह कहा जाता है और प्लूटो को प्रारंभ में ग्रह की श्रेणी में ही रखा गया था, लेकिन 2006 में प्राग में एक सम्मेलन हुआ और इसी में इस ग्रह की, इसे जो है ना ग्रह की श्रेणी से बाहर कर दिया गया और इसे बौना ग्रह की संज्ञा दे दी गई। उनहत्तर नंबर देखते हैं, निम्नलिखित से कौन सा जीव मंडल संरक्षित क्षेत्र भारत में नहीं है? तो जीव मंडल संरक्षित क्षेत्र जो भारत में नहीं है वो है ग्रेट हिमालयन, डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। ग्रेट हिमालयन जीव मंडल संरक्षित क्षेत्र भारत में ये नहीं है, ठीक है, याद रखिए। सत्तर देखते हैं, हाल ही में अंटार्कटिका में बर्फ के नीचे छिपी हुई किसकी खोज की गई? तो अंटार्कटिका में बर्फ के नीचे छिपी हुई जो खोज की गई है वो है घाटी एवं झील की, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं इकहत्तर नंबर, पृथ्वी की पपड़ी में सबसे पुराना चट्टान ज्वालामुखी के विस्फोट से बाहर आ जाता है, उसे क्या कहा जाता है? तो उसे जो कहा जाता है ना वो याद रखें, उसे हमेशा आग्नेय चट्टान कहा जाता है। डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं बहत्तर नंबर, गंगा, ठीक है, गंगा सिंधु मैदान में कौन सी मिट्टी सबसे अधिक पाई जाती है? गंगा सिंधु मैदान जो क्षेत्र है उसमें सबसे अधिक मिट्टी पाई जाती है वो जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तिहत्तर नंबर देखते हैं, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल संबंधित है किससे? तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो संबंधित है वो है ओजेन अपक्षय, ओजोन अपक्षय से। ए करेक्ट हो जाएगा। चौहत्तर देखते हैं, किस प्रकार की मिट्टी में कार्बनिक पदार्थ की अधिकता होती है? तो वैसी मिट्टी जिसमें कार्बनिक पदार्थ की अधिकता होती है वो है जलोढ़ मिट्टी। बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। पचहत्तर देखते हैं, निम्न में से कौन सा घास स्थल नहीं है? तो वो जो घास स्थल नहीं है वो है सिलवास। बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। विषुवत वन वर्षा वन को अमेजन नदी घाटी में सिलवास कहा जाता है, ठीक है। तो ये जो है ये घास स्थल नहीं है, ठीक। चलिए नेक्स्ट की ओर हम बढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारा है छिहत्तर। क्या बोला जा रहा है भैया? निम्न में से बायोम को विश्व की ब्रेड बास्केट कहा जाता है। निम्न में से किस बायोम को विश्व की ब्रेड बास्केट कहा जाता है? तो विश्व की जो ब्रेड बास्केट कहा जाता है वो कहा जाता है मध्य अक्षांश घास स्थल को। सी करेक्ट हो जाएगा। सतहत्तर देखते हैं, संविधान में गांधीवाद दर्शन किस भाग में शामिल है? तो संविधान में गांधीवाद दर्शन जो है वो शामिल है भाग चार में। डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। भाग चार का मतलब क्या है? राज्य के नीति निर्देशक तत्व, और इसी को गांधीवाद दर्शन कहा जाता है। अठहत्तर नंबर देखते हैं, प्रथम लोकसभा अध्यक्ष जिस पर अविश्वास प्रस्ताव लाया गया वो कौन था? तो सबसे पहला लोकसभा अध्यक्ष जिस पर अविश्वास प्रस्ताव लाया गया वो थे जीवी मावलंकर। एक कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए आर्टिकल 93 के आधार पर लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष पद का गठन किया गया है, और चौरानवे के आधार पर लोकसभा सब, लोकसभा, लोकसभा अध्यक्ष को लोकसभा बहुमत के द्वारा अविश्वास प्रस्ताव के माध्यम से पद से हटा सकती है। 79 देखते हैं, कौन सुमेलित यहाँ नहीं है? भैया यहाँ जो सुमेलित नहीं है वो है शेयर बाजार समवर्ती सूची, यहाँ पे ये रॉन्ग है। देखिए शेयर बाजार जो है ना, पूंजी बाजार, ये संघ सूची का विषय है, समवर्ती सूची का विषय नहीं है। अस्सी नंबर देखते हैं, पिछड़ा वर्ग आयोग को किस संशोधन द्वारा संवैधानिक दर्जा दिया गया? तो पिछड़ा वर्ग आयोग को जो है ना, ये जो है एक सौ दोवां संविधान संशोधन हुआ था, इसके अंतर्गत जो है ना इसको संवैधानिक दर्जा दिया गया है। इक्यासी नंबर देखते हैं, किस देश में पहली बार 2015 में महिला को मत देने का अधिकार प्राप्त हुआ? तो वह देश जो कि अब तक के हिस्ट्री में सबसे पहली बार 2015 में वुमेन्स को वोट देने का जो अथॉरिटी दिया वो है सऊदी अरब। ये हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
भारत बेरासी देखते हैं, भारत गुटनिरपेक्ष की नीति को अपनाता है जिसका तात्पर्य क्या होगा, इसका मतलब क्या होता है? तो इसका जो मतलब हो जाएगा कि शक्ति जो है, शक्ति गुटों के प्रति तटस्थता, ठीक है, सख्त गुटों के प्रति तटस्थता, इसका ये मतलब होता है। सी करेक्ट हमारा हो जाएगा। तिरासी नंबर देखते हैं, किस वाद द्वारा संविधान की मूल भावना को उल्लेख जो है न्यायालय के द्वारा किया जाता है, किया गया, I am sorry. तो यहाँ जो किया गया किस केस में किया गया, तो केशवानंद वाद के द्वारा संविधान का जो मूल भावना है उसका उल्लेख न्यायालय के द्वारा किया गया था। सी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। चौरासी देखते हैं, केंद्रीय विधानसभा का प्रथम भारतीय अध्यक्ष कौन था? तो केंद्रीय विधानसभा का जो प्रथम भारतीय अध्यक्ष जो था वो था विट्ठल भाई पटेल। बी करेक्ट हो जाएगा। 1925 के चुनाव के बाद स्वराज पार्टी के विट्ठल भाई पटेल केंद्रीय विधानसभा के प्रथम भारतीय अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे। चौरासी नंबर देखते हैं, लोकतांत्रिक प्रणाली के लिए निम्न में से कौन सा तत्व आवश्यक नहीं है? तो लोकतांत्रिक प्रणाली के लिए जो तत्व आवश्यक नहीं है वो है संघीय प्रणाली। डी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। छियासी देखते हैं, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को कौन पद से हटा सकता है? तो राज्य लोक सेवा आयोग, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को जो पद से हटा सकता है वो है राष्ट्रपति। ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। सतासी देखते हैं, कैग किसका एक मित्र और मार्गदर्शक होता है? देखिए कैग जो है ना, ये लोक सेवा समिति का मित्र और मार्गदर्शक होता है, ठीक है। कैग का मतलब क्या होता है? कंट्रोलर और ऑडिटर जनरल। इसके द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट की समीक्षा करने का कार्य लोक लेखा समिति करता है और इसी कारण लोक लेखा समिति का मार्गदर्शक या मित्र कैग को कहा जाता है, ठीक है। अट्ठासी नंबर अब हम देखेंगे क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय संगठन जलवायु परिवर्तन और भूमि रिपोर्ट प्रकाशित करता है? तो ये जो रिपोर्ट प्रकाशित करता है वो देखिए जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल, ठीक है, यही प्रकाशित करती है। नवासी देखते हैं, बिहार में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? वीवीआई क्वेश्चन है, आने के बहुत चांसेस है, बिल्कुल ध्यान में रखना है, ठीक है। तो सबसे पहली बार जो लागू किया गया था वो उन्नीस सौ अड़सठ से उनहत्तर में लागू किया गया था। बिहार में पहली बार उन्नीस सौ अड़सठ से उनहत्तर में लागू किया गया था, जो 242 दिनों तक ये चला था, ठीक है। अब तक बिहार में टोटल कितनी बार लगा है राष्ट्रपति शासन, ये भी पूछा जा सकता है और पूछा गया भी है पहले, तो टोटल आठ <coughs> सॉरी आठ बार लगा है, ठीक है। पहला लगा था उन्नीस सौ अड़सठ से उनहत्तर में, दूसरा उनहत्तर से सत्तर में, तीसरा बहत्तर में, चौथा सतहत्तर में और पांचवा अस्सी में, छठवां पंचानवे में, सातवां निन्यानवे में और आठवां 2005 में लगा था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट हमारा है 90। पंचायती राज व्यवस्था के तहत न्याय पंचायत गठन किए जाने का प्रस्ताव किया किसने? तो ये जो प्रस्ताव किया वो अशोक मेहता समिति ने किया, एक करेक्ट हो जाएगा। इक्यानवे नंबर देखते हैं, अप्रैल जून 2020-21 में भारत का जीडीपी दर रही है क्या? तो भारत की जो जीडीपी दर रही है वो माइनस ट्वेंटी थ्री नाइन परसेंट रही है अप्रैल जून के महीने में, क्योंकि कोरोना पेंडेमिक चल रहा था, सब कुछ बंद था, ट्रेड एक्सपोर्ट सब कुछ, इंपोर्ट एक्सपोर्ट सब बंद था, सारे फैक्ट्री कारखाने बंद थे, दैट्स वाई ये माइनस में जाना तो लाजमी है। बिरानवे नंबर देखते हैं, अवमूल्यन किए जाने का मूल्य उद्देश्य क्या है? अवमूल्यन किए जाने का जो मूल उद्देश्य जो है, मेन रीजन जो है वो है व्यापार घाटा को कम करना, ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। तिरानवे नंबर देखते हैं, भुगतान संतुलन में शामिल होता है, कौन शामिल होता है? तो भुगतान संतुलन में जो शामिल होता है वो दृश्य और अदृश्य वस्तुओं दोनों ये शामिल होती हैं, सी करेक्ट हो जाएगा। चौरानवे नंबर देखते हैं, बंगाल में ब्रिटेन की वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव सबसे पहले किसने, किसके द्वारा दिया गया? तो सबसे पहले जो दिया गया था वो दिया गया था कृष्ण कुमार मिश्रा की साप्ताहिक पत्रिका संजीवनी के द्वारा, डी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम नाइन्टी फाइव, मुद्रास्फीति से किस वर्ग को लाभ होता है? देखिए मुद्रास्फीति से जो वर्ग को लाभ होता है वो होता है व्यापारी वर्ग, ये हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। छियानवे नंबर देखते हैं, मैथ से कुछ यहाँ से क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट आप जरूर लें आंसर के। ए और बी के आय में पाँच इस टू पाँच इस टू चार का अनुपात है और उनके खर्च में तीन इस टू दो का अनुपात है। यदि बी अपनी आय का एक तिहाई जो है बचत करता है तो उसे अपने बचत में क्या अनुपात होगा? तो उसके बचत में जो अनुपात हो जाएगा वो हो जाएगा थ्री इस टू फोर का। नाइन्टी सेवन देखते हैं, two by three, four by nine, five by six का एलसीएम क्या होगा? तो इसका जो एलसीएम की बात करें वो हमारा हो जाएगा ट्वेंटी बाई थ्री, ठीक है। चलिए नाइन्टी एट देखते हैं, एक नल ए किसी खाली टंकी को बारह घंटे में भर सकता है तथा एक अन्य नल बी टंकी को बारह दस घंटे में खाली कर सकता है। यदि दोनों एक नल के साथ कार्य करें तो काम भर, काम भरने या खाली करने में कितना समय ये लगेगा, यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो जो समय लगेगा वो साठ घंटे लग जाएगा, ठीक है। निन्यानवे देखते हैं, यदि केले के मूल्य में बीस किलोमीटर, सॉरी यहाँ साठ मिनट होगा, ठीक है, सिक्सटी मिनट्स के आसपास आ, लग जाएंगे, ठीक है। चलिए साठ घंटे, ओके नहीं सॉरी साठ घंटे ही लगेंगे, हम सॉरी सिक्सटी मिनट मैंने बोलते हैं। चलिए नाइन्टी नाइन देखते हैं, यदि केले के मूल्य में बीस परसेंट कमी होने पर दस रुपये में से दस रुपये में पाँच केले और मिल जाते हैं तो आठ किलो का आरंभिक मूल्य क्या था? तो आठ किलो का जो आरंभिक मूल्य था वो क्या हो जाएगा हमारा, वो हो जाएगा चार रुपये, डी करेक्ट हो जाएगा। आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन देखते हैं, हंड्रेड क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, आठ परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से कौन सा धन जो है चार वर्ष में छियासठ सौ हो जाएगा? तो वो जो धन होगा वो होगा पाँच हज़ार रुपये, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारा practice set number eleven the platform का, और इसका कट ऑफ था सेवेंटी नंबर। उम्मीद करता हूँ आपने इस कट ऑफ को टच किया होगा और ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और शेयर जरूर करें, और अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि और भी ऐसे वीडियोस आपको हर रोज़ दिखते रहें और आप अपना प्रैक्टिस करते रहें। तो आज के लिए बस इतना ही, till then take care, bye bye and God bless.